चलिए अब आपको छत्तीसगढ़ के एक हीरो से मिलवाते हैं। ये किसी फिल्म में काम नहीं करते, ये पुलिस में है। जी हाँ, आपको मिलवाते हैं एक ऐसे रियल हीरो से जिसकी चर्चा आज देश भर में हो रही है। छत्तीसगढ़ ट्रैफिक पुलिस के कांस्टेबल Nilambar Sinha इन दिनों सुर्खियों में है। सोशल मीडिया पर लोग उनकी ईमानदारी को सल्यूट कर रहे हैं। कई आईएएस और आईपीएस अधिकारियों ने भी उनकी तारीफ की है। रायपुर में तैनात कांस्टेबल नीलांबर को सड़क किनारे लावारिस हालत में रुपयों से भरा हुआ एक बैग मिला था। इस बैग में 45 लाख रुपए कैश था। जाहिर है अगर किसी के सामने लावारिस हालत में इस तरह से रुपयों से भरा हुआ बैग अगर मिल जाए और उसके सामने आ जाए तो नियत डोलना लाजमी है। मगर कांस्टेबल Nilambar Sinha का ईमान नहीं डोला। उन्होंने रुपयों से भरे हुए बैग की जानकारी अपने डिपार्टमेंट के अफसरों को दी और उसके बाद उसके मालिक तक कैसे पहुंचाया जा सके इसकी कोशिश की। उनकी इस ईमानदारी को देखकर लोग उनकी जमकर सराहना कर रहे हैं। खुद मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने भी नीलांबर की तारीफ की है। तो ये है नीलांबर जिनकी चर्चा पूरे देश में है और कोशिश करते हैं सीधे उनसे बात करने की। नीलांबर जी से स्टेट हेड आदित्य नामदेव हमारे साथ जुड़ रहे हैं, उनके साथ नीलांबर जी है। आदित्य, लगातार इस तरह से खबरें मिलती है कि कहीं कोई पैसों का भरा बैग छीन कर भाग गया, कोई किसी को चकमा देकर पैसों से भरा बैग लेकर भाग गया, कहीं कांच, गाड़ी का कांच तोड़कर पैसे लेकर भाग गया। अब आप देखिए कि नीलांबर जी खुले में उन्हें पैसा मिला, वो चाहते तो इसे रख लेते, किसी को बताते नहीं, जिंदगी भर की एक कमाई हो जाती, क्योंकि इतना तो पेंशन से भी नहीं मिलता और ना ही पीएफ जीएफ से मिल पाता। लेकिन आप देखिए कि छत्तीसगढ़ पुलिस की इसीलिए तारीफ नहीं होती, देश में सबसे ज़्यादा बेहतर और ईमानदारी से ड्यूटी करने वाली पुलिस छत्तीसगढ़ की है और उस पुलिस में से ये एक नायाब हीरा है।
देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि 45 लाख कोई छोटी मोटी रकम नहीं होती। एक लोअर मिडिल क्लास के लिए आप पूछिए कि 45 लाख की आखिर कीमत क्या होती है। 45 लाख मिले, उन्होंने ये भी नहीं सोचा कि उस 45 लाख को वो रख लेते तो शायद पता भी नहीं चलता, क्योंकि उस इलाके में ना तो कोई सीसीटीवी फुटेज था, ना किसी को कुछ पता था। उन्होंने सबसे पहले रायपुर एसपी को फ़ोन किया, रायपुर एसएसपी से बात की और अपने घर वालों को बताया कि इतनी मोटी रकम मिली है। तो घर में जो उनकी गृहिणी है, जो उनकी पत्नी है, उन्होंने बहुत साफ कहा कि ऐसे पैसे घर मत लाइएगा, इसको तत्काल जमा करा दीजिए। तो बहुत साफ है, ईमानदारी कोई किताबों में नहीं मिलती, ईमानदारी कहीं पढ़ाई नहीं जाती, ईमानदारी दिल से आनी चाहिए। और निश्चित तौर पर ईमानदारी का परिचय भी नीलांबर जी ने मेरे साथ दिया है। नीलांबर जी मेरे साथ मौजूद है, मैं बातचीत करता हूँ उनसे। नीलांबर जी, 45 लाख कोई छोटी मोटी रकम नहीं होती, नीयत किसी की भी डोल सकती है। एक उस समय जब हाथ में पैसे आए तो कुछ लगा कि नहीं ये पैसे घर भी मैं ले जा सकता हूँ, या सीधा ये लगा कि मैं अधिकारियों को ही बताऊं?
नहीं, मेरे को उस समय नहीं लगा कि मैं घर ले जाऊं। मेरे दिमाग में चल रहा था उस समय कि किसी व्यापारी वगैरह का हो सकता है ये पैसा, उसको वापस मिल जाए ये पैसा उसको, ऐसा करके। और फिर मैं घर में फ़ोन किया तो वो बोले थाने में जमा कर दो पैसा को, ऐसे बोले मिसेस। फिर मैं थाने में जमा कर दिया। एस एस पी साहब को कॉल किया, फिर एसपी साहब बोले सिविल लाइन थाना ले आओ पैसा को, फिर मैं वहाँ जमा कर दिया।
दो दो बेटियां हैं आपकी, लोअर मिडिल क्लास फैमिली के लिए 45 लाख कितनी बड़ी रकम होती हम सब जानते हैं। उस वक्त ख्याल नहीं आया कि यही ध्यान था कि मुझे ये पैसा क्योंकि दूसरे की अमानत है, और पुलिस में सबसे पहले यही सिखाया जाता है कि जो चीज़ है अगर वो किसी दूसरे की तो वो किसी दूसरे की है, हमारी नहीं है।
जी, हम वही सोच रहे थे सर, ये पैसा जिसका है उसी के पास पहुंच जाए, हम इसीलिए हम सीधे एसपी साहब को कॉल किए कि उसको पैसा जिसका है उसके पास वो चला जाए, हम हम नहीं रखेंगे पैसा को।
नीलांबर जी की पत्नी भी मेरे साथ मौजूद है, उनसे भी मैं बातचीत करूंगा। जब आपको फोन करके उन्होंने बताया कि 45 लाख रुपए मिले तो ऐसा नहीं लगा कि 45 लाख रुपए मिल गए, बड़ी रकम है, क्या कहा आपने उनसे?
जी, मैंने ये कहा कि मुझे इस टाइप का पैसा नहीं चाहिए, जो पैसा है वो जहाँ जाना चाहिए वहीं रख दीजिए, या फिर आपको जहाँ जमा करना है वहाँ कर दीजिएगा, घर मत लाइएगा, मुझे नहीं चाहिए पैसा करके मैंने कहा।
क्या आपको पता चला पापा को इतना बड़ा रकम मिला, सबको पता लगा होगा कि पापा ने वापस कर दिया, क्या बोले आपने पापा को, कुछ बोला आपने?
हाँ।
क्या बोला?
मैं बोली कि मेरे को बहुत अच्छा लग रहा है, मेरे पापा वो पैसे को दे दिए तो।
तो देखिए ये वो परिवार है नीलांबर जी का जो यहाँ पर अमलीडीह के पुलिस कॉलोनी, हाउसिंग कॉलोनी में यहाँ पर रहता है, और निश्चित तौर पर 45 लाख कोई छोटी मोटी रकम नहीं होती, उस रकम से किसी की भी नीयत डोल सकती।
जी। बिल्कुल।
तो लेकिन देखिए ईमानदारी का परिचय दिया वो Nilambar Sinha, जिसको पहले रायपुर छत्तीसगढ़ में कोई नहीं जानता था, सब देश के हर शख्स उसको जान रहा है और उसकी ईमानदारी की मिसाल दे रहा है। तो निश्चित तौर पर ये ईमानदारी कायम होनी चाहिए, ईमानदारी रखनी चाहिए, और किसी दूसरे का पैसा या किसी दूसरे की चीज़ है, निश्चित तौर पर वो किसी दूसरे की है, किस तरह का पैसा था, क्या था, कहाँ से आया था, इन्वेस्टिगेशन का सब्जेक्ट है, लेकिन एक बेहतरीन मिसाल ईमानदारी की यहाँ पर Nilambar Sinha ने दी है।
जी। जी। बिल्कुल। जी आदित्य, एक सवाल पूछिएगा आप उनसे, नीलांबर जी से, कि उनके दोस्तों ने क्या कहा। कई बार जब आप जाते हैं और इस तरह की आप ईमानदारी की मिसाल पेश करते हैं तो साथी लोग कहते हैं अरे ये क्या कर दिया यार, रख लेने थे, नहीं रख लेने थे। नाम नहीं पूछ रहे हैं उन साथियों का, लेकिन इसको लेकर थोड़ा मजाक तो ज़रूर हुआ होगा, छोटे छोटे मीम्स ज़रूर बने होंगे।
बिल्कुल, दोस्त हमारे होते हैं, कई दोस्त बदमाश भी होते हैं जो हम साथ में जो हमारे उठते बैठते हैं, कोई ऐसा तो नहीं बोला अरे यार तूने क्या काम कर दिया, इससे बढ़िया तो लख लेता तो ज्यादा अच्छा होता। नाम मत बताइएगा, लेकिन किसी ने कहा कि नहीं ऐसा?
नहीं, मेरे दोस्त लोग ऐसा नहीं बोले, कोई नहीं बोले हैं। फ़ोन तो बहुत आया बधाई का, लेकिन सभी जने अच्छे बधाई दिए हैं कि बहुत बढ़िया काम किए हो, जमा करके पैसा को ऐसा करके बोले, बधाई दिए हैं, ऐसा कुछ नहीं बोले।
कोई आसपास कॉलोनी वाला तो नहीं बोला रख लेना था यार, कहाँ तुम भी वापस कर दिए हो, बड़ी रकम थी।
नहीं नहीं नहीं, नहीं ऐसा कोई नहीं बोला है, सब जने ठीक ही जम पैसा को वहाँ जमा करके थाने में बहुत बढ़िया काम किया करके बोले यहाँ वाले।
लगता है विजय जी देखिए, जो नीलांबर जी के दोस्त हैं वो भी शायद पुलिस वाले ही हैं, क्योंकि पुलिस कॉलोनी में रहते हैं, पूरे क्वार्टर्स भी पुलिस के ही, पुलिस वाले यहाँ पर रहते हैं।
जी।
तो ये सलाह तो किसी ने नहीं दी है, लेकिन हाँ ये बात बेहद साफ है, किसी की भी नीयत डोल सकती थी, लेकिन ईमानदारी की जो मिसाल इन्होंने कायम की, जो ईमानदारी का परिचय दिया है, ये बहुत विरले ही अब पूरे प्रदेश में या पूरे देश में देखने को मिलता है।
वाकई एक चीज़ होती है आदित्य, भक्ति और ईमानदारी, कहते हैं बहुत जल्दी नज़र नहीं आती, लेकिन नीलांबर जैसे वो पुलिस कर्मचारी हैं जो इस ना दिखने वाली चीज़ को भी दिखा देते हैं कि ईमानदारी क्या होती है। बहुत बहुत शुक्रिया आदित्य इस तमाम बातचीत के लिए, हमारे साथ जुड़ने के लिए, और शुक्रिया और धन्यवाद कहिएगा कि हमें फ़ख्र है कि छत्तीसगढ़ पुलिस में Nilambar Sinha जी जैसे आरक्षक मौजूद हैं, जिनके साथ रहते रहते अब हमें ये लगता है, या जिनका साथ इस विभाग को भी मिला, तो इससे ये साबित होता है कि आप पुलिस को ये समझते हैं कि पुलिस घुसखोर है या पुलिस ऐसी है या पुलिस वैसी है, कई तरह की बातें लोग करते हैं, लेकिन नीलांबर जी वो ऐसे शख्स हैं जिन्होंने उस छवि को अपनी ड्रेस की तरह, शर्ट की तरह बिल्कुल सफ़ेद रखा। चलिए आगे बढ़ते हैं।